त्रेता यूग देखी चली आयेको मिथिला को सवेवंदा ठूलो पंद्र दिने धार्मिक यात्रा मिथिला परिक्रमा चोथो दिन मा महोत तरी मा प्रवेश करेको छा किस्वरी जी अर्थात जानकी जी तथा मिथिला बिहारी अर्थात श्रीराम जी को डोला संगे पचांसो हजार मानिसले फागुन को अउस्सी बाट हनुमान गडी मा चीन हो राकी धनुसा को कचूरी गाउश्तित मिथिला बिहारी मठ पाट यात्रा सुरू भयको हो महो तरीमा प्रवेश करदा मठीहानी का परिक्रमा यात्रीको बेवस्था पन मठीहानी नगरपाली गाले गरेको छा परिक्रमा परिक्रमा यात्रीहरू लच्मिनारायन, सिवजी, हनुमान जी, रागो बाबा, मिथिला, बिहारी र किसोरी जी को डोला राखे को इस्तान को अनिवारी रुपमा दर्शन गरनी करशन त्रेता युगमा श्रीराम तथा सिताजीले गरेको परिक्रमा लाई आधार मानी नेपाल र भारत मते नेपाल को 1-7 किलोमीटर र भारत को 23 किलोमीटर गरी, 1-3 किलोमीटर पईदल घुम्नेक्रम मा परिक्रमा बासी हरू निर्धारीत पंद्र बासा इस्तान मा राती को व पंद्र ठाउं को परिक्रमा मां सहबागी ले एक से आठ तीरत इस्तल बराबर को फल प्राप्त हुने जनविश्वास रहे को छा। केंद्र और प्रदायस सरकार और नगर के सरकार स अपक्ष्या करेची की परकर्मा के बारे में कुछ बहुत आनंद रूप सही सब सेबादे जैसे हमरा देश केटा गरब होई। कि अखर ओरही भारत को करुणा विशोल रा यात्रा को अंतीन दिन अर्थात 15 दिन नेपाल को जनकपुर को अंतर ग्रिह परिक्रमा गरी मिथीला मद्य परिक्रमा संपन्न हुने परमपरा छौ। परिक्रमा नेपाल र भारत का भूमी संग जोडिये काले परापुर्व काल दिखी इद्दुई मुलुक को सम्मन्द सुमधूर राखन येसले ठुलो भूमी का निर्वाहा गर्दे आएको छा गैट मिन्द मेर्मय कान ये राखन एफ्जान मेरे परी आखने आएकोचा और मेल्य करैंक मुलॐओं भास्त मनद डुरिः परले कि मीवें जाव और टाले मिकटानमाइ करें ये मुलॐओं ये तिमिग्ता को फजिदे घुए जए मुलॐओं परिक्रमा सक्किये को भली पल्ट तराइमा होली मनावने परमपरा रही आएको शगर्माथ टेलिविजन का लगी महोतरी बाट मनोज जा मुक्ति को रिपोर्ट